Hello Friends, आज मैं आपको 2016 की आसकर विनिंग मूवी Moonlight Explain करने वाला हूँ हम बजबन से लेकर जैसे बड़े होते जाते हैं और इसके साथ-साथ ही अपनी identity पार लेती है इसी एक subject पर यह मूवी है यह मूवी इसके साथ बहुत सारे lessons हमें सिखा कर जाती है तो चलिए शुरू करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमारा first character One हमें दिखता है One जो होता है यह एक drug dealer होता है इसके नीचे बहुत सारे आदमें काम करते हैं इसके जो drugs होते हैं यह ही distribute करते हैं One एक जगा आया है यह हमें दिखता है और इसका जो drug dealer होता है इससे पता विगरा पुछता है क्या चल रहा है यह सब उससे पुछता है जब इसको पता चल जाता है कि business विगरा किस तरह से चल रहा है इसके बाद वो आज से चला जाता है नेक सीन में हम देखते हैं कि एक छोटे से लड़की की पीछे बहुत सारे लड़की भाग रहे है इसे यह सब मारने वाले होते है तो यह बहुत जोर से भाग रहा होते है यह हमारा main character है और इसका नाम है Sharon इसे सब लिटल बुला थे है यह भाग भाग कर एक सुमसांग building में आ जाता है वो आवो छुप जाता है जो जो आन था इसका काम हो चुका है तो वो directly इस building में आ जाता है यह जो building होती है यह बहुत सारे लोगs drugs करते है यह हमेशा इस building को चेक करता रहता है क्योंकि यह drugs sell करता है और इसे जादा कुछ trouble नहीं चाहिए यह जो बंदर आता है तो littal को देखता है little बहुत दरा हुआ होता है वो कहता है कि मुझसे डरने के कोई भी जरूत नहीं है मैं यहां से जा रहूँ उसे वो बहार आने के लिए बोल रहा होता है यहां worth रूख सकता है यह सब उसे कहता है लीटल बहुत ही डराओ होता है और बाहर नहीं आ रहा होता है तो हो कहता है कि यहां से मैं अब रेस्टोरंट में जाने वाला हूँ तुम मेरे साथ आ सकते हो हम दोनों लंच कर सकते है लीटल फिर मान जाता है और यह दोनों रेस्टोरंट में आ जाते है यह से बहुत सारा ख फिर वो बोलता है कि मैं तुम्हें इससे नहीं करने वाला, उसका खाना उसे वापस दे देता है, उसे कहता है कि जितना टाइम तुम लेना है तुम ले सकते हो, वान लीटल को फिर अपने गल्फरेंड के पास ले कराता है, वो कहता है कि तुम से कुछ न कुछ तो पर कुछ बोलता भी नहीं। डिलिटल कहता है कि तुम्हें नाम से ही बुलाते है। ये फिर थोड़ी थोड़ी बादी करता है और कहता है कि वो कहा रहता है ये अभी घर जाने के लिए रेड़ी नहीं होता तो तो ट्रेसा बोलती है कि आज रात तक तक तुम यहां रह सकते हो कल सुबा वान उसे छोड़ कर आएगा नेक्स दिन वान लिटल को उसके घर चोड़ने आता है उसकी मदर होती है इसके लिए बहुत ही वरिड होती है वो लिटल को कहती है तुम घर आना था तुम कहा चले गए थे वान को देखकर यहां बहुत ही परेशान होती है वान कहता है कि उसने इसे कहाब आया था वो अब यहाँ से जाने वाला होता है तो लीटल से हाइफाव लेना चाता है लीटल की जो मदर होती है यह उसे नहीं करने देती है लीटल को अंदर लेकर जाती है लीटल को अंदर लेकर उसकी मदर उसे बहुत डाटती है लिटल जब TV लगाने लग जाता है तो उसे कहती है अब तुम्हें TV में लगाने नहीं दूंगी उसे बुक पढ़ने के लिए बोलती है नेकस दिन में हम दिखता है कि लिटल अपने फ्रेंज के साथ खेल रहा होता है यह फुटबॉल खेल रहे होते है जो सब लड़के होते हैं बहुती स्ट्रॉंग होते है शायरान इनसे कीपब नहीं कर पाता है थोड़ी देर बाद यहां से निकल बढ़ता है उसके पीछे पीछे उसका एक फ्रेंड होता है केविन हो आने लग जाता है वो कहता है कि मुझे भी अब इतना इंट्रेंस नहीं इनके साथ खेलने में यह दोनों फिर बात करने लग जाते हैं केविन कहता है कि तुम बहुती सॉफ्ट हो ऐसा होने लगता है तुम कभी-कभी उनने दिखाना चाहिए कि तुम सॉफ्ट नहीं हो लिटल भी इसके लिए अगरी करता है केविन फिर उसे धक्का देता है वो कहता है कि मुझे दिखाओ कि तुम सॉफ्ट नहीं हो यह दोनों फिर एक दूसरे के साथ लड़ने लग जाते है और यह जब खतम हो जाता है तब केविन उसे कहता है कि इसी तरह से तुम अब उनसे भी फाइट करना है केविन एक अच्छा फ्रेंड होता है वर्ल में कैसे उसे रहना है यह उसे यहाँ सिखाता है नेक्स दिना में दिखता है कि वोन के पास फिर से लिटल आ चुका है वान फिर उसे बीच पर लेकर जाता है ये दोनों जब पानी में जाते है तब उसे तेरना कैसे ये सिखाता है ये हो जाने के बाद वो बीच के सैंड पर विटते है वान अपने बच्पन की स्टोरी सुनाता है वो कहता है कि एक दिन हम ब्लॉक पर खेल रहे थे तोड रहे थे तब एक ओर लेड़ी मुझे मिली थी ये रात थी तब उसने मुझे कहा था जब ब्लैक लोग रात में घुमते है मुनलाइट उन पर पड़ता है तो ब्लू चमकते है वो मुझे तब से ब्लू बुलाने लग गई थी लिटल उसे पूछता है कि क्या तुमारा नाम ब्लू है वोन कहता है कि नहीं मेरा नाम ब्लू नहीं है तुम किसी और को डिसाइड नहीं करने दे सकते कि तुम क्या बनने वाले हो तुम क्या हो तुम क्या करने वाले हो यह कभी ना कभी तुमें ही decide करना पड़ता है रात में वान लिटल को छोड़ने के लिए आता है उसे थोड़ी सी pocket money भी देता है लिटल की मदर वान के मुँपर ही दर्वाज़ बन कर लेती है लिटल की मदर के साथ और एक आदमी आच आया हुआ होता है लिटल के साथ उसके जो friend होते है यह मेशा उस पर pick करते रहते है उसे कभी भी chain से नेरे ने देते नेक सिन में रात दिखाए गई है और one street पर होता है street पर अपना जो dealer होता है उसके साथ खड़ा होता है वो अपने dealer को कह रहा होता है कि किसी को भी यहाँ smoke करने मत देना वो जो sale करते है यह कभी भी उसका धुआ यहाँ से निकल रहा है यह किसी को पता नहीं चलना चाहिए थोड़ी देर बाद जब वो देखता है तो पर एक गाड़ी से smoke आ रहा होता है अपने dealer को डाटता है और वहाँ इस situation को handle करने के लिए चला जाता है इस गाड़ी में जब वो देखता है तो लीटल की मदर और जो आदमी पहले हमें दिखाए गया था ये वहाँ बेटे हुए है और ये दोनों smoke कर रहे है वान इन दोनों को डाटता है और फिर लीटल की मदर इस पर चीट जाती है उसे पताता है कि लीटल हमेशा उसके पास आजाता है चीट कर उससे कहती है क्या तुम उसे बड़ा करने वाले हो वान कहता है कि मैं नहीं तो क्या तुम करोगी यानि कि वो ड्रग्स वगरा करती है तो अच्छी मदर नहीं है ऐसा उसे कहता है लीटल की मदर कहती है तुम भी ड्रग डिलर हो तुम भी उसे बड़ा नहीं कर सकते क्या तुम उसे बताऊगे कि लड़िये उसे क्यों चिटाते है Little gay होता है, इस लिए उसे सब बहुती Trouble देते है Little अभी छोटा है, इसलिए उसे पता नहीं है इसे किसी ना किसी को तो बताना पड़ेगा इसलिए उसे पूछ रहे होती है क्यों उसे जता रही होती है ये सब बताना One की responsibility नहीं है Little की मदर रख्स करती है Bad company मों रहती है इसलिए One के पास वो हमेशा आता रहता है एक दिन सुबा भी वो ऐसे ही आया होता है वो table पर side पर बैठा होता है One से कहता है तुम्हें सेंटर में बैठना चाहिए इससे तुम सब लोगों को देख सकते हो Little बैठकर उसे कहता है कि मेरे मदर को मैं hate करता हू One कहता है कि मैं भी मेरे मदर को hate करता था पर जैसे तुम बड़े होगे तब तुम्हें पता चलेगा कि ये बहुत ही गलत था मैं अब उसे बहुत ही जादा miss करता हू Little one से question पुछता है वो कहता है कि सब लोग मुझे faggot बुलाते है इसका क्या मतलब होता है One कहता है कि gay लोग को बुरा फिल कराने के लिए कुछ लोग ये एक word यूज करते है Little पुछता है कि क्या मैं gay हूँ तो वो कहता है कि तुम्हें figure out करना पड़ेगा ये कोई तुम्हें नहीं बता सकता टेरे से बोलती है कि तुम्हें ये लोग बोलते है ये सही नहीं है ये तुम्हें ये नहीं बुला सकते वहारवान से बुछता है कि क्या तुम drug sale करते हो वहान बोलता है कि हाँ आप में drug sale करता हो लिटल की मदर ये पाय करती है ये द्रक्स करती है ये सुनकर वह वहाँ से उठार चला जाता है इस मुवे में हमें लिटल के अलग अलग time period दिखाए जाएंगे जो first time period था उसका नाम इन्होंने लिटल रखा था अब जो next time period आता है इसमें लिटल टीनेज में है उस्कूल में वेगरा है और इस period का नाम उन्होंने शायरान रखा है यानि कि लिटल से शायरान तक इसकी transition जो है यह हमें आप दिखाई जाएगी ये time period start होता है और हमें दिखता है कि लिटल को जिस तरह से बच्चे बच्चे बच्च्पन में चिड़ा थे थे अभी वेशे ही चिड़ा रहे है classroom में उसे कुछ बच्चे चिड़ा रहे होते हैं और वो कुछ बोल देता है इसी वज़े से वो detention में आ जाता है उसके बच्पन का फ्रेंड केविन भी हमें दिखता है ये भी detention में होता है जब लिटल उसे पूछता है कि वो क्यों detention में है तो केविन उसे कहता है कि मैं एक लड़की के साथ intimate हो चका था और ये school में होता है तो इसलिए एक professor इसे पकड़ लेता है अब इटेंशन में है कि उनसे कहे कर जाता है कि ये बात किसी को भी पता नहीं चली चाहिए लिटल जब घर पर आता है उसकी मदर उसे कहती है कि आज रात तुम यहाँ नहीं रुख सकते है आज मेरे पास company है यानि कि उसके पास कोई आने वाला है इसलिए लिटल फिल टेरेसा के पास आजाता है टेरेसा लिटल को खाना अगरा देती है और खुद पीने लग जाती है वो कहती है क्या तुमें में ड्रिंग्स दू ये वो जोक कर रही होती है क्योंकि गवान जो था वो हमेशा उसे ड्रिंग्स देता था हमें यहाँ पता चलता है कि गवान अब घुजर चुका है लीटल गवान के बारे में ज़्यादा खुश नहीं बोलता क्योंकि वो उसके लिए फादर फिगर जैसा था लीटल सर नीचे रख कर अपना खाना खा रहा होता है तेरे सो उसे कहती है यहसा डर डर कर तुमें मेरे हाऊस में नहीं रहना है तुम इस घर में प्राइट से अपना सर उपर रख कर रह सकते हो लीटल सिर्फ नौर करता है वो कहती है कि मैने जो सब का है वो तुमिए फेज से कहना है वो ज़्यादा बोल सके इसलिए उसे ट्रेन करती है रात होती है तो उसके लिए बेड बनाती है वो कहती है तुम्हें बेड बनाना नहीं आता था और वोन को भी बेड बनाना नहीं आता था लिटल को रात में सपने में अपना फ्रेंड दिखता है सुबह होती है नेज दिन लिटल अपने घर जाता है इसके जो मदर होती है एक घर के बाहर होती है और दर्वाजा लॉक हो चुका होता है उसे दर्वाजा खोलने के लिए बोलती है और इसके बाद उससे पैसे मागने लग जाती है यहाँ इसकी मदर हमें ट्वीची दिखती है यानि कि इसको ड्रक्स की ज़रूरत है और इसे मिल देती है擊, श्कूल से लिटल जब Teresa के पास जा रहा होता है, उसके स्कूल मेट फिर से उसे घहर लेते हैं, उसे पुछते हैं कि यहां तुम कहाँ जा रहे हो, उसका क्लासमेट फिर उसे छोड़ देता है आज लिटल को घर पर भी नहीं जाना होता और टेरेसा को भी मिलना नहीं होता तो डिरेक्ली बीच पर आ जाता है बीच पर थोड़ी देर बाद केविन आता है केविन यहाँ आसपास रहता है तो उसका देखकर यहाँ सप्राइस रोता है केविन हमेशा उसे बलैक बुलाता है यह उसकी लिए उसने निकनेम रखा होता है लिटल उसे पूछ भी लेता है क्यूं तुम मुझे बलैक बुलाते हो हूँ कहता है क्यूश पीर से बुलातो जिसा सब कुछ ठेर चुका है लीटल कहता है कि इतना शानत है कि खुद की हार्ट बेट में सुन सकता हूँ केविन कहता है कि इतना सही है कि रोना आ जाए लीटल भोलता है कि क्या तुम रोते हो वो कहता है कि नहीं मैं सिर्फ बोल रहा था लीटल कहता है कि मैं बहुत रोता हूँ मुझे बहुत सारी चीज़े करने का मन करता है यानि कि उसके जो classmates है या जो world है इसे उसे जगर जाना है ऐसा उसे हमेशा लगता रहता है केविन और शायरोन फिर एक दूसरे का हाथ पकरते है और वो एक दूसरे को किस कर लेते है केविन फिर लीटल को अपने घर छोड़ देता है वो उससे बुशता है या क्या तुमने ऐसा कुछ कभी किया था लीटल ने ऐसा कुछ भी नहीं किया होता वो नौड करता है और वहाँ से चला जाता है लीटल जब घर पर आता है तो उसकी मदर उसे फिर से पैर से अपने पास बुलाती है इसकी जो मदर है यह जब भी क्लीन होती है या ड्रक्स पर नहीं होती तो यह बहुत ही अच्छी पैरेंट होती है ड्रक्स के नशे में जब वो पीसफुल होती है तब भी वो अच्छी parent बन जाती है जब भी वो drugs कर रही होती है जब उससे craving हो रही होती है तो ये कुछ भी करने लग जाती है ये एक responsible parent नहीं रहे थी वो यहाँ रात में लिटल से कहती है कि वो उससे बहुत प्यार करती है नेक्स दिन हमें school दिखाया गया है लिटल का जो classmate होता है जो उसे हमेशा position करता रहता है अब वो Kevin के पास आया हुआ है ये classmate Kevin को कहता है क्या तुम्हीं याद है जब हम जोटे थे तो एक game खेला करते थे ये जो game होता है इसमें ये किसी और के पास point करेगा Kevin जो है इसे जाकर उसे मारना पड़ेगा अगर कोई blame आया तो ये Kevin पर नहीं आएगा ये classmate पर ही आएगा ये classmate फिर Kevin से कहता है हमें फिर से करना चाहिए इस भार का जो target होता है ये little होता है यानि कि अब Kevin को little को मारना पड़ेगा जब school खतम होती है तब little के सब classmate उसे घेर लेते है Kevin को उसे मारने के लिए बोलते है Kevin उसे एक punch करता है और खेता है कि तुम नीची ही जुक करो Kevin उसे मार रहा है तो little को बहुत ही बुरा लगता है और वो नहीं मानता वो फिर से उट जाता है Kevin फिर उसे बहुत मारता है थोड़ी देर में school की authorities वहाँ जाती है अब next day में हमें little एक counselor से बात करता हो दिखता है एक counselor उसे कह रहे हुथी है जिसने भी तुमारे साथ ये किया है इसका नाम तुमें बताना पड़ेगा तुम जिस सब से गुजर रहे हो ये मैं समझ सकती हो little केता है तो एक कुछ भी नहीं बता कि मैं क्या मैसूस कर रहा हूँ little केविन पर rat नहीं करना चाता little किसी का भी नाम नहीं बताता और वहाँ से चला जाता है नेक्स दिन जब वह क्लास्वर में आता है तो एक कुर्सी लेता है और जिसमें ये सब केविन को करवाने के लिए बोला था उस पर एक कुर्सी डाल देता है ये लट का बहुत ही जादा इंजोट हो जाता है पुलिस को कॉल कर दिया जाता है और ये जेल में चला जाता है ये इसके लाइफ का टाइम परेट खतम हो जाता है पहला जो टाइम परेट था उससे लिटल बुलाय गया था और इस टाइम परेट को शैरान बुलाय गया था अब लिटल की शैरान में ट्रांजिशन हो चुके है इसमें करे जा चुका है और अब ये जेल में जा चुका है अब जो next time period हमें दिखाये जाता है इसमें little अब बढ़ा हो चुका है ये fully grown man बन चुका है अब ये शायरोन बन चुका है तो हम इसे शायरोन नहीं पुकारेंगे इस time period का नाम उन्होंने black रखा है इसका जो significance है ये movie के last में मैं आपको बताऊँगा जब हम इस बार शायरोन को देखते है ये body builder बन चुका है ये सही तरीके से reach भी हो चुका है इसके पास apartment, एक अच्छी गाड़ी, ये सब कुछ है वहाँ जे इस तरह से drug dealer था उसी तरह से ये भी drug dealer बन चुका है ये किसी और शेहर में रहता है कुवान जिस तरह से city में घुमता था सब report वेगरा लेकर घर चला जाता था उसी तरह से शारोन भी अब करता है बच्पन में शारोन बहुत ही शाय था ज़्यादा कुछ बोलनी पाता था अब बढ़ा हो चुका है तो उसमें बहुत ज़्यादा confidence आ चुका है ये किसी को भी डरा सकता है धमका सकता है अभी वो ज़्यादा कुछ बोलता ने पर वो सही तरीके से आप बोल लेता है उसका street dealer उसके flat बराता है उसे पैसे देता है तो शायरण उसे कहता है तुम्हारे पास आज कुछ कम पैसे है ये dealer थोड़ा सा डर जाता है उसे धमकाता है ये dealer कहता है कि मैंने सब कुछ लाया है शायरण उसे धमकाता है कहता है कि क्या तुम मुझे liar बुला रहे हो ये situation ज़रा tense हो जाती है तब शायरण हस देता है वो कहता है कि मैं सिर्फ तुम्हारा मजा कले रहा था इससा कुछ भी नहीं है तुमने इस बार बहुत ही अच्छे पैसे लाये है उसे वो पैसे दे देता है और वहाँ से निकाल देता है जब रात हो जाती है तो शायरण की answering machine पर एक message आता है इसकी mother का होता है उसकी mother से कहती है कि तुम मुझे visit करने के लिए आ सकते हो वो उसे miss करती है उसे मिलने के लिए उसे आना चाहिए वो इस message पर उसे बताती है लिटल को रात में नीन में करानी आती तो वो अरकाट वेकर करता है थोड़ी दिर बाद उसे एक call आता है यह जो call होता है यह केविन का होता है जब केविन अपने आपको introduce कराता है तो शायरण बिलिव नहीं कर पाता केविन कहता है कि टेरेसा से मैंने तुम्हारा number लिया था केविन पूछता है कि क्या तुम्हें याद है कि मैं कौन हूँ वो कहता है कि हाँ मुझे मालू मैं कौन बोल रहा है केविन कहता है कि मैं जोज यह आटलांटा में रह रहा हूँ यानि कि शारण की मदर जहार रह रह रही हुती है वो ही वो रह रह रहा होता है केविन उसे sorry कहता है वो कहता है कि जो सब हुआ इसके लिए मुझे बहुत ही बुरा फिल होता है यह सब होना नहीं चाहिए था केविन अब shape बन चुका होता है इसने भी कुछ गिलित रास्ते चुने थे और इसकी वज़े से वो जेल में जा चुका था जेल से वापस आने के बाद इन्हें प्रोबेशन करना पड़ता है इसे एक steady job चाहिए इसलिए एक cook बन चुका है वो शायरोन को कहता है कि कभी तुम यहाँ आए तो मैं तुमारे लिए cook करूँगा शायरोन फिगर आउट नहीं कर पाता कि कि इसने इसको क्यो कॉल किया है कीविन उसे कहता है कि रेस्टारण में इक आदमी आय था उसने गाना चलाया था इसके बाद तुमारे याद मुझे आ गय इसलिए उसने call उसे कहता है यही ये call खतम हो जाता है और हमें शायरोन अब drive कर रहा है यह हमें दिखता है, वो अडलांडा में आ रहा है पहले वो अपने मदर से मिलने जाता है शारान को रात में बुरे सबने आते है यह उसकी मदर को पता है उसकी मदर से कहती है, किसी से तुम इसके बारे में बात कर सकते हो प्रोफेशनल से बात कर सकते हो शारौन इस पर कुछ भी नहीं बोलता शारौन की मतर्ज होती है अब ओल एज फैसलिटी में होती है अब एक लीन हो चुकी है डगस वहरा कुछ भी नहीं करती इसे पता है कि शारौन क्या काम करता है यह फिर उसे एडवाइस करती है वो कहती है कि मैं बुरी थी मैं जो सब काम की यह बहुत गलत की है पर तुमें भी यह करना पड़ेगा ऐसा कुछ भी नहीं है तुम अमनी लाइफ सही से कर सकते हो तुमारे पास चांस है कि तुम सही रास्ते पर चल सकते हो शैरोन फिर वहाँ से जाने लग जाता है उसे बेटने के लिए बोलती है वो कहती है कि तुमें पता है कि मैं तुम से बहुत प्यार करती हूँ तुमारा सब कोच अच्छा हो यही मैं चाहती हूँ यह उसे स्वारी बोलती है और यह दोनों रोने लग जाते है शारौन फिर केविन जहां काम करता है, वहां आता है, केविन उसे पहले पहचाने नहीं पाता, वो उसे बुछता है कि तुम कैसे आ गए, शारौन कहता है, तुमने मुझे कहा था, कि तुम मेरे लिए कुक करोगे, इसलिए मैं आया हूँ, केविन कहता है, कि तुम्हें देख बिना टेस्ट के ही, इसे पी लेता है, Kevin ने Sarahon के लिए जो डिनर बने होता है, इस Sarahon को बहुत एचा लगता है, ये को पता होता है कि ये कोन थे, वो कहता है कि उसके साथ ही मैंने शादी कर ली थे, ये बहुत ही यंग थे, तभी इसे बच्चा हो चुका था, अब उसके और उसके वाइफ का डिवास हो चुका है, ये भी शारौन को पता चलता है, ये शारौन से पूछता है, ये इंसिडन के बाद इसने क्या किया है शारण उसे कहता है कि जेल में में जूविय में चला गया था वहाई गैंस्टर से उसकी मुलागात हुई थे उसके लिए इसने काम करना शुरू कर दिया और जिस तरह से टाइम गुजरता गया इसे अच्छे से काम करता गया और एक बड़ा डिलर आई कर सकते है शारण केविन से पोछता है क्यों तुमने मुझे यहा बुला ऑया है केविन उसे बोलता है मैंने तुमने बता आया था एक आदमी आया था उसने गाना चला RAW जिससे मुझे तुम्हारी याद आगे शारणको इस पर बिलिव नहीं हो पाता केविन फिर उठत तो इसलिए उसे जारा डीजी मैसुस होने लगता है केविन उसके लिए कौफी बना रहा होता है केविन उसे कहता है कि मैं तुम्हें समझ नहीं पा रहा तुम बहुत ही अलग अब लग रहे हो शायरान उसे कहता है कि हमेशा से मैं ऐसा ही था केविन इस पर हसता है और कहता है मुझे पता है कि तुम कैसे थे केविन कहता है कि लास्ट टाइम जब मैं तुम से मिला था पर शारान उसका सेंटेंस इंटरप कर देता है वो कहता है कि लास्ट टाइम जाने के बाद मैं अब फिर से रोज अब हुआ हूँ मैं जैसा था, वो गलत था, मैंने आप काम किया है, और मैंने अमने लिए कुछ बना लिया है, मेरा जो पास था, इससे मैं आप उपर उट चकाओ, केविन कहता है कि ये भी सही है, शारौन केविन के बारें पूछता है, केविन कहता है, कि लोग हमेशा मुझे जो भी करने के बोलते रहे, वो मैं करता रहा, कभी मुझे जो फॉलो करना था, जो मुझे अच्छा लगता था, जो मुझे करना था, ये कभी मैं कर नहीं पाया, शारौन उसे पूछता है कि अब क्या, केविन कहता है, कि आप तो मैं मेरे सन के लिए जीता हूँ, अपने सन से वो बहुत ह केविन फिर उसके पास दाता है, और एक दूसरे को साहरा दे रहे हैं, ये हमें दिखता है, इस सीन के बाद हमें छोटा शायरान दिखाए गया है, इस सीन का अब हम मीनिंग देखेंगे, जैसे हम छोटे होते हैं, तो महारा जो भी स्टगर होता है, ये कंट्रोल के लिए हो हम पाते रहते हैं, जब आप किसी रिलेशन्शिप में आतो, तो एक कंट्रोल पाने के लिए आपने आपको जैसे बनाया है, जिस तरह से खुद के पास हम एक शेल्ड वाल बना कर रखते हैं, वो सब हम तोड़ देते हैं, हम जैसे हैं, इसा इस आदमी को हमें दिखाना तक वो सब्सक्राण पैरेड थै, इसका नाम ब्लैक था, केविन लोसफे में बनाया है,प जैसे लोगों यतों से केशा हि सामना करना है, यह कवच ब्रषब krijदा थै, अब जो बेभ बढ़ा हो चुकए है, तो आपने आपको जना में ख़ड़ा कर लिया है, आप वे वर्ल क आप अप सामना कर पाता है फिर भी अकेला ही होता है अब जब वो केविन से मिल्चुका है अब वो अकेला नहीं है जैसा शाहारा है, केविन उसे वैसे ही जानता है एक दुसरे का साहरा बन चुके है इस लास्ट फ्रेंब के साथ यह movie end होती है growing up पर यह बहुत beautiful movie थी अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओगा तो फिलिस इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो इसलिए इस चैनल को subscribe करना भी consider कीजिए bell notification icon भी दबा दीजिए यापको सब वीडियो मिलते रहे हम फिर से मिलेंगे और एक अच्छी movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप आपने आपका खैल रखिये